नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही YouTube channel Alok's vlog पर। अभी मार्च का मंथ चल रहा है और ये वो टाइम है जब एक कम फीडर प्लांट को फीड देने के साथ-साथ हैवी फ्लावरिंग लेने का टाइम जो है वो शुरू हो चुका है। मैं बात कर रहा हूँ bougainvillea की। bougainvillea के अंदर इस टाइम पर अगर आप कुछ काम कर लेंगे तो आने वाले समय में आपको अच्छी फ्लावरिंग इससे मिलती रहेगी। मैंने अपने ब्लॉगिंग वीडियो में आप लोगों को दिखाया था कि मैंने अपने सारे bougainvillea की जो अपर से लेयर थी सॉइल की वो निकाल दिया है। इसके बाद अब वो टाइम आ गया है जब इसको मुझे फर्टिलाइज करना है, मतलब इसे नाइट्रोजन, पोटास और फास्फोरस का एक ऐसा कॉम्बिनेशन देना है जिससे इसके अंदर पूरे साल अच्छी फ्लावरिंग हो। हालांकि ये कम फीडर प्लांट है, लेकिन मेरे हिसाब से इसे हर चौथे पाँचवें महीने में थोड़ी-थोड़ी खाद करके देनी चाहिए। bougainvillea जब आप गमले में लगा रहे हैं तो बार-बार इसकी रिपोर्टिंग भी मत कीजिए, क्योंकि ये एक ऐसा पौधा है जो रूट बाउंड होना पसंद करता है। तो इस वजह से इसकी रूट्स को बहुत ज़्यादा छेड़िए छाड़िए नहीं। एक गमले में अगर लगा दिया है तो दूसरे तीसरे साल रिपोर्टिंग कीजिए, हर साल रिपोर्ट करने की इसको ज़रूरत नहीं है। अभी देखिए इसमें थोड़े-थोड़े करके फूल भी आना शुरू हो गए हैं, लेकिन ये जो है पर्याप्त नहीं है, हमें इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावरिंग चाहिए। bougainvillea का जो प्लांट होता है इसे फास्फोरस रिच फर्टिलाइज़र जो है पसंद होते हैं। इसके अंदर जो कलरफुल फूल, मतलब जो कलरफुल लीव्स आती हैं उन्हीं को लोग फूल समझ बैठते हैं, जबकि इसका जो फूल होता है वो उन कलरफुल पत्तियों के अंदर होता है, मतलब एक पुंकेसर सा निकला होता है बिल्कुल वहाँ पर वो चीज़ जो है इसकी फ्लावर होती है। तो वो कलरफुल लीव्स बनने के लिए इसे नाइट्रोजन रिच फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं होती है। अगर आप इसको ज़्यादा नाइट्रोजन देंगे तो ये ग्रीन कलर की पत्तियाँ ज़्यादा निकालेगा, इसके अंदर कलरफुल लीव्स कम आएंगी। इसलिए हमें इसको फास्फोरस रिच फर्टिलाइज़र देना है। यहाँ पर मैं नॉर्मली गोबर की खाद जो मेरे घर की है मैं वो इस्तेमाल कर रहा हूँ और दो मुट्ठी मैंने लिया है। इसके साथ दो चम्मच मैंने भर भर के बोन डस्ट ली हुई है। बोन डस्ट मतलब जानवरों का जो मतलब जो हड्डी होती है उसका जो, उसको जब क्रश करके ऐसे ही बोन मील बनाया जाता है तो वो चूर मतलब पूरा दरदरा सा दिखाई देता है, लेकिन जब उसे बारीक पीस दिया जाता है तो वो बोन डस्ट के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाती है। यहाँ देखिए मैंने अपने पौधे के अंदर ये दोनों ही मिश्रण डाल दिया।
गोबर की जो खाद होती है, ये जिस नॉर्मली नॉर्मल प्रोसेस से हम लोग तैयार करते हैं, इसमें कभी-कभार बहुत ज़्यादा फंगस भी पनपने की संभावना बनी रहती है। ऐसे में पौधे में ये फंजी फंजीसाइड आप ज़रूर डालिए। एक चम्मच मैंने यहाँ पर साफ का फंजीसाइड जो है वो डाल दिया है। फंजीसाइड रूट्स के पास जाकर एक प्रोटेक्शन लेयर तैयार करता है जड़ों के पास, जिससे होता क्या है कि जड़ें सुरक्षित रूप से अपना वो सभी भोज्य पदार्थ लेकर पौधे के हर भाग तक पहुँचा पाती हैं। और जब तक पौधे को उपयुक्त मात्रा में जो फीड है उसका वो नहीं मिलता है, तो ना पौधा फ्लावरिंग कर पाता है ना ही फ्रूटिंग। यही बात bougainvillea के इस प्लांट पर भी अप्लाई होती है। इसको हमने जो गोबर की खाद और bone meal bone meal phosphorus का बहुत ही रिच सोर्स होता है, साथ ही साथ उसके अंदर कैल्शियम वगैरह भी पर्याप्त मात्रा में पाई जाती है। और इसके अलावा माइक्रो और मैक्रो न्यूट्रिएंट्स का भी बहुत बढ़िया सोर्स होता है, गोबर खाद भी बिल्कुल ऐसे होती है। तो है क्या कि अगर ये सारी चीज़ें देकर हमें हैवी फ्लावरिंग लेनी है तो हमें ये फंजीसाइड का भी इस्तेमाल ज़रूर करना है। अगली जो चीज़ है वो है इसकी नॉन ग्रोथ टिप्स को कट करना, मतलब वो टिप्स जिनके अंदर ग्रोथ नहीं है, ग्रोथ रुक चुकी है और नीचे से अभी नई ब्रांचेज निकल के नहीं आ रही, तो अगर आप उनकी ट्रिमिंग कर देंगे, लाइट ट्रिम करेंगे, हैवी मतलब अपने अगर हार्ड प्रूनिंग कर ली हो पहले तो आप लाइट प्रून कीजिए, जैसे मैंने किया ट्रिमिंग या हल्का सा ट्रिम, तो आप भी ऐसे कर सकते हैं, वरना हैवी जो है प्रूनिंग भी आप कर सकते हैं। इसके बाद अगर आपने प्रूनिंग कर ली हो, फिर भी जो है खाद वगैरह दे ली हो, फिर भी कलरफुल लीव्स नहीं निकल के आ रही, तो आपको ये ग्रीन लीव्स हटानी होंगी। ज़्यादा नहीं, एक एक पौधे की लीव्स आप जो है वो थोड़ा-थोड़ा करके हटाते रहेंगे तो कुछ दिनों के बाद आपको आपके पौधे के अंदर कलरफुल लीव्स जो है वो दिखना शुरू हो जाएंगे। क्योंकि होता क्या है कि जब पौधा अपनी एनर्जी इन ग्रीन लीव्स को पोषण देने में लगा देता है तो वो कलरफुल लीव्स जो है वो निकल कर नहीं आती। खाद वगैरह मैंने दे लिया। मेरे पास bougainvillea के टोटल सात गमले हैं। सात गमलों में मतलब खाद देना और पूरा वीडियो कवर करना वो आसान नहीं था। इस वजह से मैंने सारे पौधों के अंदर पहले खाद डाल दिया, उसके बाद मैंने अच्छे से वाटरिंग कर दी। कभी भी पौधों के अंदर अगर आप फर्टिलाइज पौधों को कर रहे हैं तो खाद देना बिल्कुल मत भूलिए। इसके अलावा अगर आप चाहें तो नारियल का पानी भी दिया जाता है इस पौधे को। इसके ऊपर मैं एक अलग से वीडियो शेयर करूंगा। फ़िलहाल ये जो मैंने चीज़ें बताई बस इतना कर लीजिए, आपका भी bougainvillea flower से भर जाएगा। इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.